आयुर्वेद में jivanti को जीवन रक्षक औषधि कहा जाता है, क्योंकि ये कई बीमारियों को जड़ से खत्म करने का काम करती है। पेट से जुड़ी शिकायतें हो या त्वचा संबंधी रोग, jivanti के पास सबका इलाज है। यहाँ तक कि टीबी जैसे गंभीर रोग में भी jivanti फायदेमंद मानी जाती है। jivanti औषधीय गुणों से भरपूर है। jivanti की जड़, फूल, फल सभी का इस्तेमाल कई बीमारियों को दूर करने के लिए किया जाता है। हमारे देश में jivanti कई राज्यों में पाई जाती है, जैसे यूपी, पंजाब, गुजरात, दक्षिण भारत इत्यादि में। jivanti का तना कोमल होता है, इसकी छाल में दरार होती है, पत्ते लंबे और चौड़े होते हैं और फूल लगभग सफ़ेद पिलवासे रंग के होते हैं। इसके फल बिल्कुल आक, जिसे आकड़ा के नाम से भी जाना जाता है, उसी के फल जैसे लगते हैं। jivanti की बेल में अगर कोई सबसे ज़्यादा अधिक इस्तेमाल की जाने वाली चीज़ है तो वो है इसके फूल, और ये फूल अगस्त से फरवरी के बीच में सबसे ज़्यादा होती है। इसके अलावा काफ़ी वैद्य है जो इसकी जड़ की छाल से बड़ी ही चमत्कारिक औषधियाँ तैयार करते हैं और रसायन का निर्माण करते हैं। बात करें इसके फायदों के बारे में तो jivanti की जड़ में भी औषधीय गुण होते हैं। इससे बने काढ़े का सेवन करने से बुखार कम हो जाता है। जड़ से बने काढ़े को बनाने के लिए आप जड़ को पीस कर पाउडर बना ले, फिर उसे गर्म पानी होने के बाद उसमें मिलाकर चलाए। जब पानी आधा रह जाए तो छान कर पी ले। आप तकरीबन 20 एम एल से 30 एम एल की मात्रा ले सकते हैं। jivanti में कैल्शियम की मात्रा बहुत ही ज़्यादा होती है, इस कारण यह अर्थराइटिस का दर्द दूर करने में बहुत ही लाभकारी सिद्ध हुआ है। अगर आप jivanti के पत्तों को पीसकर घुटनों या जोड़ों पर लगाते हैं तो अर्थराइटिस या जोड़ों के दर्द से राहत मिलेगी। jivanti के इस्तेमाल से दर्द और सूजन दोनों में आराम मिलता है। इसी के साथ आप इसके फूलों का चूर्ण या इसकी जड़ की छाल का चूर्ण भी ले सकते हैं। त्वचा संबंधी रोग में jivanti फायदेमंद मानी जाती है। jivanti के पत्तों का पेस्ट लगाकर आप घाव को ठीक कर सकते हैं, इससे घाव जल्दी भर जाता है। आपको jivanti के पत्तों को पीसकर उसमें हल्दी मिलाकर लेप बनाना है और उस लेप को घाव पर लगा लेना है। इसके अलावा अगर आपको शरीर में कहीं भी सूजन है तो उसे दूर करने के लिए भी jivanti आपके लिए बहुत ज़्यादा फायदेमंद है। jivanti के पत्तों का रस आप सूजन वाली जगह पर लगाएं, इससे सूजन ठीक हो जाएगी। सूजन के साथ साथ जलन दूर करने में भी jivanti फायदेमंद है।
जीवंती का सेवन करने से भूख बढ़ती है। आप जीवंती के फूल को पीसकर उसके रस को शहद के साथ मिलाकर सेवन करते हैं तो इससे भूख बढ़ती है। हार्ट डिसीज में भी जीवंती फायदेमंद मानी जाती है। यह इतनी गुणकारी औषधि है कि इससे टीबी में भी बहुत ज़्यादा फायदा होता है। टीबी के लक्षणों को दूर करने के लिए जीवंती बहुत ही ज़्यादा फायदेमंद है। ऐसा नहीं कहा जा सकता कि ये टीबी को पूरी तरह से ठीक कर सकती है। अगर आपको लक्षण नज़र आते हैं तो आप दवाओं का कोर्स करें, लेकिन हल्के लक्षण नज़र आने पर जीवंती का सेवन किया जा सकता है। जीवंती के पत्तों की लुगदी को घी के साथ लेना फायदेमंद माना जाता है। और अगर आपका पेट खराब है तो जीवंती के पत्तों के रस में शहद मिलाकर गुनगुने पानी के साथ मिलाकर सेवन करें, इससे दस्त की समस्या दूर हो जाएगी। जीवंती के मिश्रण का सेवन कब कर सकते हैं? आप जीवंती का सेवन खाने के बाद कर सकते हैं। मात्रा की बात करें तो केवल एक छोटी चम्मच जितनी मात्रा ही ले, अर्थात तीन से छः ग्राम। जीवंती का सेवन आप चूर्ण के रूप में कर रहे हैं तो गुनगुने पानी के साथ ले सकते हैं। दिन में दो बार से ज़्यादा इसका सेवन आपको नहीं करना है। तो दोस्तों, ये थी मेरी जीवंती के बारे में जानकारी। जानकारी अगर आपको पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। इसी के साथ अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार वीडियो देख रहे हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, क्योंकि हम इसी प्रकार की जानकारी आपके लिए लाते रहते हैं। बाकी धन्यवाद दोस्तों वीडियो को पूरा देखने के लिए।